हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का Engineers Adda247 में गाइस। तो इंतज़ार खत्म हुआ गाइस यहाँ पे, जैसे कि आप लोगों ने कहा था कि सर यहाँ पे SSC JE का जो 2023 का शिफ्ट वन का पेपर है इसका यहाँ पे आ, सर टॉपिक वाइज जो है यहाँ पे एनालिसिस दे दीजिएगा। तो गाइस इस वीडियो अपन लोग बात करें कि यहाँ पे जो शिफ्ट वन है आपका, शिफ्ट वन में आपके जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन थे ना, जो हमें इनपुट मिला आपके साइड से, वो कितने आपके जो क्वेश्चंस पूछे गए, तो किस किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे गाइस। और फर्दर हम यहाँ पे ये भी बात करेंगे कि ये जो आपके नेक्स्ट आने वाले सेशन है इसमें किस तरीके से आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे गाइस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखो हमें मिला यहाँ पे ब्रशेस यूज है ना डीसी मशीन है ना। अब देखो ऑप्शन किसी भी कैंडिडेट के लिए बताना आसान नहीं होता क्योंकि सभी एग्जाम से निकलते हैं ना और आप लोग खुद ही समझ सकते हैं ना। तो देखो ब्रशेस हमारे पास में नॉर्मली है ना, नॉर्मली हमारे पास में ब्रशेस किसके यूज़ होते हैं आपके डीसी मशीन में। नॉर्मली अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जनरली है तो किसके मिलके बने होते हैं गाइस, ये कार्बन जो ब्रशेस होते हैं कार्बन मटेरियल के मिलके बने होते हैं ना। स्पेशली अगर मैं बात करूँ किसके लिए, हाई करंट के लिए ना, हाई करंट के लिए, तो हाई करंट के लिए यहाँ पे जो हमारे पास में ब्रशेस होते हैं किसके मिलके बने होते हैं गाइस, कॉपर या फिर कॉपर जो ग्रेफाइट होता है, कॉपर ग्रेफाइट के मिलकर के यहाँ पे क्या बने होते हैं आपके जो कार्बन ब्रशेस हैं आपके गाइस ये बने होते हैं, ठीक है। ब्रशेस बेसिकली कैसे होते हैं गाइस, यहाँ पे ब्रशेस हमारे स्टेशनरी होते हैं हमारे, है ना। ब्रशेस कैसे होते हैं गाइस आपके स्टेशनरी होते हैं और ये क्या प्रोवाइड कराते हैं आपके यहाँ पे जो कम्यूटेटर है, कम्यूटेटर और लोड के बीच में गाइस यहाँ पे आपको क्या प्रोवाइड कराते हैं, गुड इलेक्ट्रिकल कनेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कम्यूटेटर क्या करता है हमारा, एसी को डीसी या डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है। कम्यूटेटर कैसा होना चाहिए हमारा, सॉरी यहाँ पे आर्मेचर कैसा होना चाहिए, रोटेटिंग नेचर का होना चाहिए, बिकॉज क्योंकि यहाँ पे जस्ट बिकॉज ऑफ कम्यूटेटर का जो नेचर है हमारा, by the virtue of its rotation it can convert AC DC और डीसी टू एसी, है ना। अब दोस्तों जो सेकंड क्वेश्चन हमको देखने को मिला ट्रांजिएंट से देखने को मिला है, बट हमें एग्जैक्टली क्वेश्चन नहीं मिला कि यहाँ पे ट्रांजिएंट से क्या क्वेश्चन देखने को मिला है ना। तो यहाँ पे गाइस देखिए ट्रांजिएंट से क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग इसको क्या करेंगे अच्छे से रिवाइज करके जाइएगा, ट्रांजिएंट से अच्छे से जो क्वेश्चन है रिवाइज करके जाइएगा, ठीक है। नेटवर्क से आपको ये क्वेश्चंस देखने को मिला है आपको, ओके। नेक्स्ट देखिए आपके पास में पैसिव एलिमेंट पूछे गए, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास में दो तरीके के एलिमेंट होते हैं। एक होता है हमारे पास में एक्टिव एलिमेंट है, तो एक्टिव एलिमेंट कौन सा होता है इस आपके पास में जो एनर्जी को क्या करे यहाँ पे एनर्जी को सप्लाई करे, यानी कि पावर हमारी सप्लाई करे, ठीक है। और आपके सेकंड वन होते हैं हमारे पास में यहाँ पे पैसिव एलिमेंट, जो कि पैसिव एलिमेंट कौन से एलिमेंट होते हैं गाइस हमारे पास में, पैसिव एलिमेंट है ना। अब पैसिव एलिमेंट यहाँ पे हमारे पास में कौन से होते हैं guys, they are the example of the जो हमारी पावर एब्जॉर्व करते हैं, ठीक है, लाइक आर एल सी एलिमेंट, ठीक है। अब यहाँ पे और क्या पूछा गया था इसका एग्जाम्पल मतलब क्या पूछा गया, अब जैसे पैसिव एलिमेंट की बात करें तो हमारे जो आर एल सी ट्रांसड्यूसर है वो भी होते हैं, तो ऑप्शन के ऊपर में आपका डिपेंड करेगा, ठीक है। <clears throat> E M F equation of transformer, तो ई एम एफ इक्वेशन क्या होती है हमारी, ई इक्वल टू होती है आपके पास में four point four four F I M into N, ये आपकी ई एम एफ इक्वेशन होती है। और हमारे पास में जो आपका मैक्सिमम फ्लक्स होता है, तो यहाँ पे फ्लक्स के ऊपर भी शायद ये क्वेश्चन पूछा गया ना, तो यहाँ पे देखो हमारे पास में पता है जो आपकी मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी होती है ना, तो मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी क्या होता है गाइस आपका, ये ये होता है आपका फाइव एम डिवाइडेड बाय आपका, यानी कि flux passing through per unit value of area, ये आपको देखने को मिलता है हमें। तो यहाँ से अपन क्या निकाल सकते हैं, एरिया वगैरह भी आप आराम से निकाल सकते हैं अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन आपका रिलेटेड पूछा गया और आपको पता है कि यहाँ पे किसके प्रोपोर्शनल होता है हमारा जो वी वाई एफ है, वी वाई एफ के प्रोपोर्शनल होता है आपका, ठीक है। और अगला क्वेश्चन हमको देखने को मिला है, तो वन किलो वाट आवर ये सभी को पता है ना, three point six into ten to power six होता है हमारे पास में। नॉर्टन थ्योरम से क्वेश्चन पूछेगा ना, तो देखो नॉर्टन थ्योरम हमारा क्या बताता है कि नॉर्टन थ्योरम बताता है कि हमारे पास में आपका जो करंट है आपका इक्विवेलेंट करंट सोर्स है ना, ये आपका यहाँ पे लगाते हैं हमारे पास में जो पैरेलल है गाइस, पैरेलल में हमारे पास में जो इक्विवेलेंट नॉर्टन रेजिस्टेंस है इसके साथ में कनेक्ट करते हैं। यानी कि गिवन कोई हमारे पास में अगर नॉर्टन सर्किट है, कोई सॉरी कोई भी इलेक्ट्रिक सर्किट है, तो आपको पता है कि गिवन टर्मिनल से आप सबसे पहले क्या करेंगे, शॉर्ट सर्किट करेंगे एंड शॉर्ट सर्किट करने के बाद में आप यहाँ पे उस टर्मिनल से शॉर्ट सर्किट करंट को निकालेंगे और जस्ट लाइक थेवेनिन जैसे कैलकुलेट करते हैं, तो यहाँ पे आप क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, जो यहाँ पे दूसरी चीज़ कैलकुलेट कर सकते हैं ना। तो अब गाइस देखो थ्योरम से एक क्वेश्चन आना पक्का है और यहाँ पे सबसे ज़्यादा आप किस थ्योरम को देखेंगे, एमपीटी को देख लीजिएगा गाइस लास्ट मोमेंट पे, और किसको देखेंगे, थेवेनियंस को देख लीजिएगा। तो लास्ट मोमेंट पे आप ये जो थ्योरम है गाइस इनका रिवीजन बहुत अच्छे से करके जाइएगा, ठीक है, स्पेशली थेवेनिन का। नेक्स्ट हमारे पास में armature reaction in synchronous generator है। तो देखो यहाँ पे आर्मेचर रिएक्शन के ऊपर हमने तुमको काफ़ी बार यहाँ पे चीज़ें बताई और कहा था भी कि डेफिनेटली यहाँ से जो क्वेश्चन आर्मेचर रिएक्शन के ऊपर निकल के आएगा ही आएगा मेरे लाल, है ना। तो देखो आर्मेचर रिएक्शन, आर्मेचर रिएक्शन क्या होता है आपका, effect of armature flux on main field flux is known as armature reaction. क्या होता है हमारे पास में, इफेक्ट ऑफ हमारे पास में क्या होता है guys, it is given by, so effect of armature flux, armature flux on main field flux, है ना, main field flux, main field flux, ठीक है, main field flux known as armature reaction, ठीक है, नोन एज आर्मेचर रिएक्शन। इसको अपन क्या बोलते हैं गाइस, आर्मेचर रिएक्शन बोला जाता है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे हमारे पास में जो आर्मेचर रिएक्शन है गाइस, यहाँ पे आर्मेचर रिएक्शन कितने टाइप की होती है, ठीक है। तो हमारे पास में सबसे पहले बात करें किसके बारे में, लैगिंग पावर फैक्टर है ना। तो यहाँ पे जो लैगिंग पावर फैक्टर है हमारे पास में, और लीडिंग पावर फैक्टर है, और क्या हमारे पास में यूनिटी पावर फैक्टर है ना। तो यहाँ पे आर्मेचर रिएक्शन हमारी किस पे डिपेंड करती है, सिंक्रोनस जनरेटर में आपका पावर फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। तो लैगिंग पे कितना हो जाएगा इस, लैगिंग पावर फैक्टर पूछा गया तो हमारे पास में कितना हो जाएगा, डीमैग्नेटाइजेशन। और यहाँ पे अगर लीडिंग पूछा है तो लीडिंग के लिए कितना हो जाएगा हमारे पास में, मैग्नेटाइजेशन। और अगर यूनिटी पावर फैक्टर पूछा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास में क्रॉस मैग्नेटाइजेशन हो जाएगा आपका, ठीक है। और अगर मोटर के लिए पूछा जाता है ना, अगर मान लीजिए यहाँ पे मोटर के लिए पूछा जाता है तो इसके लिए क्या कर देंगे, जस्ट रिवर्स कर दीजिए ना, जो हमारे पास में और जनरेटर के लिए उसका क्या कर देंगे, रिवर्स कर देंगे। तो गाइज यहाँ पे किसके लिए निकल आ जाएगा हमारा, मोटर के लिए निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें आप पूछेगा stepper angle, sorry stepper motor. तो स्टेपर मोटर आपको पता है यहाँ पे एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्ट करती है और स्टेप में आपकी रोटेट करती है, यानी कि स्टेप स्टेप आपको जो यहाँ पे स्टेप मोशन देखने को मिलता है। इसका जो स्टेप एंगल कैलकुलेशन होता है वो क्या होता है, N S minus N R divided by N S into N R into three sixty degree. हमारा फाइव का स्टेप एंगल और एन एस के number of teeth on stator और एन आर के number of teeth on rotor. तो इस तरीके से आप क्या निकाल सकते हैं, यहाँ पे जो स्टेप एंगल है स्टेप एंगल का वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आगे देखेंगे हाइड्रो प्लांट। तो हमारे पास में हाइड्रो पावर प्लांट है ना, हाइड्रो पावर प्लांट में विच रोटर इज यूज, कौन सा रोटर हमारा यूज किया जाता है, ठीक है। तो हमारे पास में दो तरीके के सिंक्रोनस अल्टरनेटर होता है आपके, है ना, सिंक्रोनस अल्टरनेटर है ना। तो सिंक्रोनस जनरेटर हमारे पास में दो टाइप के होते हैं गाइस, है ना। तो पहला होता है हमारे पास में गाइस, हमारे पास में फर्स्ट वन ये होता है आपका सेलिएंट पोल, है ना। क्या होता है गाइस आपका सेलिएंट पोल। तो हमारे पास में जो सेलिएंट पोल है गाइस, नाउ देखो इसके फीचर्स क्या होते हैं। इसका जो डाया होता है, डायामीटर आपका ज़्यादा होता है, लेंथ क्या होता है आपका, लेंथ कम होता है आपका, है ना। और यहाँ पे जो डाया है ऑलमोस्ट पोल्स के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पे हमारे पास में कितना होगा, अगर डाया ज़्यादा होगा ना, तो डाया ज़्यादा होगा तो मशीन के जो पोल्स हैं, पोल्स हमारे ज़्यादा होंगे ना। तो पोल्स अगर ज़्यादा होंगे तो एनएस का वैल्यू कितना होता है, ये होता है 120 एफ अपॉन पी। तो यहाँ पे अगर पोल्स ज़्यादा होंगे तो स्पीड क्या होगा हमारा, कम होगा, ठीक है। तो हमारा जो हाइड्रो पावर प्लांट है, हाइड्रो पावर प्लांट के लिए कौन सुटेबल होता है, लो स्पीड आपके टर्बाइन सॉरी अल्टरनेटर सुटेबल होते हैं ना। तो यहाँ पे हमारे पास में जो सेलिएंट पोल है, सेलिएंट पोल किसमें यूज़ किया जाएगा, हाइड्रो पावर प्लांट में यूज़ किया जाएगा। सेकंड वन अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो हमारे पास में कौन सा होता है गाइस आपका सिलेंड्रिकल रोटर होता है आपका ना, सिलेंड्रिकल रोटर। तो जो सिलेंड्रिकल रोटर होता है गाइस हमारे पास में, इसका जो डाया होता है, डाया क्या होता है आपका, लेस होता है। एक्सियल जो लेंथ होती है ना, लेंथ में भी ध्यान रखेंगे गाइस, एक्सियल लेंथ है ना, एक्सियल लेंथ। तो जो एक्सियल लेंथ होता है हमारे पास में, एक्सियल लेंथ क्या होता है आपका, डिक्रीज, कम होता, सॉरी ज़्यादा होता है हमारे पास में। एक्सियल लेंथ क्या होता है गाइस आपका, ज़्यादा होता है ना, एक्सियल लेंथ आपका ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से एक्सियल लेंथ ज़्यादा होती है तो हमारे पास में पोल्स का वैल्यू कम होता है, पोल्स कम होगा तो स्पीड आपका ज़्यादा होगा। तो ये आपका सिलेंड्रिकल कहाँ पे यूज़ किया जाता है, आपके जो थर्मल पावर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट्स और न्यूक्लियर पावर प्लांट में यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपका ट्रांसड्यूसर। तो ट्रांसड्यूसर से गाइज इतना पता चला कि क्वेश्चन आया है, बट कौन से क्वेश्चन आए ये पता नहीं चला है ना। तो यहाँ पे जो ट्रांसड्यूसर्स की यूनिट है ना, ये सारी चीज़ें आप करके जाएंगे बहुत अच्छे से, जिसमें टाइप ऑफ ट्रांसड्यूसर्स है ना, ये करेंगे गाइज। और यहाँ पे जो एलवीडीटी है इसको रिवाइज करके जाएंगे। और यहाँ पे हमारे पास में जो स्ट्रेन गॉज है गाइज, स्ट्रेन गॉज को आप यहाँ पे रिवाइज करके जाएंगे। और यहाँ पे जो सी टी पी टी है, सी टी पी टी को रिवाइज करके जाइएगा। और यहाँ पे जो एल वी पोटेंशियोमीटर हमारे पास में पॉट है ना, इसको आप रिवाइज करके जाइएगा। Peak value of triangular waveform है ना, तो देखो ये मैंने आपको बताया भी था कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वेव फॉर्म के ऊपर है ना। तो यहाँ पे देखो हमारे पास में, मैं आपको दोनों वेव बता देता हूँ, ट्रायंगुलर वेव और ये। तो यहाँ पे देखो इसका हमें क्या पूछा जाना है, तो मैंने आपको ये सारी सारी वेव बता रखी है गाइस यहाँ पे। तो देखो है ना, ये हमारे पास में ट्रायंगुलर वेव होगी, ठीक है। तो ये ट्रायंगुलर वेव या फिर हमारा इस तरीके का आपको देखने को मिल जाए राइट एंगल वाला, तो यहाँ पे दोनों ही केसेस में देखिए ये कौन सी वैल्यू होती है, ये हमारी मैक्सिमम वैल्यू होती है आपकी, है ये आपकी कौन सी वैल्यू होती है गाइस, ये हमारी मैक्सिमम वैल्यू होती है। तो यहाँ पे हमारे पास में जो आई आर एम एस होता है आपका, आई आर एम एस या वोल्टेज है ना दोनों, ये कितना होता है guys, I M by root three होता है, ठीक है। तो पूछा क्या गया था तुमसे, पीक, पीक बोले तो I am पूछा है ना, तो I am कितना हो जाएगा हमारे पास में, I am हो जाएगा आपका root three into I R M S हो जाएगा हमारे पास में ना। तो यहाँ से क्या निकाल सकते हैं आप, जो पीक वैल्यू, पीक वैल्यू को आप निकाल सकते हैं। ट्रांसमिशन लाइन है ना, तो ट्रांसमिशन लाइन से जो क्वेश्चन पूछा गया इस आपका ये रेंज के ऊपर पूछा गया था। क्या पूछा गया था गाइस, ट्रांसमिशन लाइन की रेंज के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पे देखो आपको बता दूं, जो हमारे पास में शॉर्ट लाइन होती है ना, शॉर्ट है ना, तो शॉर्ट की जो लेंथ होती है वाइज कितनी होती है गाइस, 80 किलोमीटर होती है, और वोल्टेज कितना होता है हमारा, 20 किलो वोल्ट होता है आपका, ठीक है। और हमारे पास में जो मीडियम ट्रांसमिशन लाइन होती है, तो मीडियम लाइन की लेंथ कितनी होती है हमारे पास में, 160 किलोमीटर, एंड यहाँ पे हमारे पास में ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना होता है आपका, 100 के वी होता है आपका, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास में शॉर्ट मीडियम लॉन्ग लाइन है ना, कौन सा होता है, लॉन्ग लाइन है ना, लॉन्ग लाइन, लॉन्ग लाइन हमारे पास में क्या होता है, लेंथ जिसकी ग्रेटर देन कितना हो 160 किलोमीटर, और यहाँ पे ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना होता है हमारा, ग्रेटर देन 100 के वी हो, ठीक है। ऐसी लाइन को हम किसमें क्लासीफाइड करते हैं, जो लॉन्ग लाइन है, लॉन्ग लाइन में क्लासीफाइड करते हैं। रेटिंग ऑफ ट्रांसफार्मर दोस्तों यहाँ पे, अब देखो रेटिंग ऑफ ट्रांसफार्मर हमेशा कैसी होती है, it is given by the KVA rather than the kilowatt, because हमारे जो ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर के लॉसेस किस पे डिपेंड करते हैं, हमारे लॉसेस आपके डिपेंड करते हैं आपके, sorry losses are the independent of the power factor है ना। तो जो इसीलिए ट्रांसफार्मर की रेटिंग हमेशा रेटिंग किसमें होती है, always given in the KVA, ठीक है। तो हमारे पास में जो एस होता है it is given by volt into ampere है ना, चाहे प्राइमरी वोल्टेज प्राइमरी करंट से निकाल दो या सेकेंडरी वोल्टेज सेकेंडरी करंट से निकाल दीजिए। तो यहाँ पे आप क्या निकाल सकते हैं, जो ट्रांसफार्मर की रेटिंग है इसको निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है इंडक्शन हीटिंग। तो देखो इंडक्शन हीटिंग पूछा गया, तो इंडक्शन हीटिंग का यहाँ पे हमारे पास में कौन सा करंट यूज होता है गाइस आपका, जो एडी करंट है हमारे पास में, एडी करंट यूज होते हैं किसके लिए, इंडक्शन हीटिंग के लिए। अब यहाँ पे हीटिंग के जितने भी रेजिस्टेंस हीटिंग है, डायइलेक्ट्रिक हीटिंग है, साथ साथ आप इसको भी रिवाइज करके जाइएगा। Hysteresis and reluctance motor application, तो गाइस देखिए हिस्टेरिसिस मोटर हमारी कौन सी मोटर होती है, सिंक्रोनस मोटर, जिसकी वाइंडिंग पे कोई भी रोटर के ऊपर कोई भी टीथ या वाइंडिंग नहीं होती है हमारे पास में ना। और जनरली ये जो आपका किसमें इलेक्ट्रिक क्लॉक हो गया, टेप रिकॉर्डर हो गया, रिकॉर्ड प्लेयर हो गया हमारे पास में ना, साउंड इक्विपमेंट हो गया, इनमें आपका यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे रिलक्टेंस मोटर देखिए हमारे पास में ये दे रखा है, तो रिलक्टेंस मोटर के हमारे पास में एप्लीकेशन क्या है, सिग्नलिंग डिवाइस हो गया, कंट्रोल डिवाइस हो गया, ऑटोमेटिक रेगुलेटर्स हो गया, clock, tele printer, gramophones, analogue, electric है ना। तो गाइज यहाँ पे ये रिपीट भी हो सकता है ना, रिपीट भी हो सकता है। रिलक्टेंस मोटर कैसा मोटर, बेसिकली सिंक्रोनस मोटर, जिसका कि सबसे जो इंपॉर्टेंट यूज होता है वो किसमें होता है, सिग्नलिंग डिवाइस में होता है ना। सबसे ज़्यादा इसका जो यूज़ किया जाता है सिग्नलिंग डिवाइस में, यहाँ पे जो रिलक्टेंस मोटर बेटा इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलो ट्रांसफार्मर रेशियो, तो जो ट्रांसफार्मर है हमारे पास में, तो ट्रांसफार्मर रेशियो, तो देखो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू आई ट्रिपल ई है ना, अकॉर्डिंग टू आई ट्रिपल ई, According to I triple E. तो जो आई ट्रिपल ई गाइस हमारा आई ट्रिपल ई के अकॉर्डिंग हमारे पास में जो ट्रांसफार्मर रेशियो होता है आपका, ये क्या होता है कि number of turns in the high voltage winding to the number of turns in the low voltage winding, ठीक है। Forget about N one upon N two और N two upon N one, ठीक है। तो हमेशा आप याद रखिएगा आई ट्रिपल ई के अकॉर्डिंग हमारे पास में रेशियो क्या होता है, number of turns in the high voltage winding to the number of turns in the low voltage winding. Application of DC shunt motor है ना, एप्लीकेशन। अब देखिए हमारे पास में जो डीसी शंट मोटर है गाइस, एक ऐसी मोटर होती है गाइस आपकी ऑलमोस्ट कांस्टेंट स्पीड है ना, कैसी होती है गाइस, ये ऑलमोस्ट आपकी जो कांस्टेंट स्पीड मोटर है, कांस्टेंट स्पीड मोटर होती है आपकी, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास में जितने भी मैन्युफैक्चरिंग एप्लीकेशन हो गया ना, जितने भी मैन्युफैक्चरिंग एप्लीकेशन हो गया आपके, लाइक है ना टेक्सटाइल हो गया, वीविंग, प्रिंटिंग, और यहाँ पे हमारे जो पंप होगा इनमें यूज़ किया जाता है, लेथ मशीन्स में यूज़ किया जाता है, हमारा जो मिलिंग मशीन्स होता है उनमें यूज़ किया जाता है आपका। तो I think milling machine पूछा भी गया था ना कि हमारा जो मिलिंग मशीन उसमें कौन सा मोटर यूज़ होगा, that the DC shunt motor, ठीक है। प्रॉपर्टी ऑफ आइडियल ट्रांसफार्मर, तो आइडियल ट्रांसफार्मर की प्रॉपर्टी पूछी गई थी ना, तो आइडियल ट्रांसफार्मर में आपके जो लॉसेस है ना, यानी कि सारे के सारे लॉसेस जीरो होने चाहिए हमारे पास में, रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए आपका, जीरो होना चाहिए आपका, और जो परमेबिलिटी कैसा होना चाहिए आपका, it should be high and constant, कैसा होना चाहिए, high and constant, so that हमारे पास में कैसा हो आपका जो बी एच कर्व है, बी एच कर्व आपको लीनियर देखने के लिए मिले आपका, ठीक है। और आपका और क्या बचा आपका, हाँ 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 ठीक है, हाँ तो ये हमारी क्या होनी चाहिए, ये सारी की सारी जो प्रॉपर्टीज़ है होनी चाहिए ना। हमारे जो फ्लक्स है प्राइमरी फ्लक्स है ना, तो प्राइमरी के जितना भी फ्लक्स सेटअप है कितना होना चाहिए, सेकेंडरी के साथ में लिंक होना चाहिए। आगे चलते हैं दोस्तों, और नेक्स्ट हमारे पास में पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट है ना। तो पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट में आपको पता है किसके लिए यूज़ होते हैं, बेटा डीसी के लिए यूज़ होते हैं हमारे पास में, डीसी के लिए ना। और इनका जो टॉर्क होता है, टॉर्क कितना होता है, ए होता है आपका, टॉर्क होता है आपका T is equal to B, एक minute, so it is given by N B I into A, ये होता है आपके पास में ना। और जो कंट्रोलिंग टॉर्क होता है it is given by K theta. तो यहाँ पे पूछा गया था कि थीटा जो हमारा किसके प्रपोर्शनल होता है, तो थीटा हमारा यहाँ पे जो करंट है करंट के प्रपोर्शनल होता है। केबल, अच्छा केबल से हमें क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा इस, लेकिन बताया जा रहा है कि केबल से सर फाइव क्वेश्चन आए है ना। फाइव क्वेश्चंस कौन से कौन से आए ये तो इनपुट नहीं मिल सका, लेकिन केबल से फाइव क्वेश्चंस आए। तो यहाँ पे मेरी आप लोगों के लिए हिदायत है कि यहाँ पे इंसुलेटर और केबल है ना, इंसुलेटर एंड केबल, इंसुलेटर और केबल जो है गाइस इसको प्लीज़ बहुत अच्छे से करके आइएगा ना, इंसुलेटर और केबल्स को। तो यहाँ पे कल की शिफ्ट में आपको इससे क्वेश्चंस देखने को मिल सकता है। आगे चलेंगे वोल्टेज रेगुलेशन। तो अब देखो जो वोल्टेज रेगुलेशन होता है क्या होता है, it is given by no load voltage minus full load voltage divided by full load voltage. तो यहाँ पे देखो वोल्टेज रेगुलेशन हो गया हमारा, इफिशियंसी हो गया हमारे पास में, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं और यहाँ से क्वेश्चन आपके आते ही आते हैं ना। चलो नेक्स्ट देखते हैं अपन लोग यहाँ पे लेंज लॉ है ना, तो हमें पता है कि लेंज लॉ क्या कहता है, effect oppose the cause. Question आया था कि हमारे पास में माइनस साइन है, ये किसको रिप्रेजेंट करता है, तो ई is equal to कितना होता है N D phi by D T. तो यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट करता है आपका ये जो माइनस है ना लेंज लॉ को, लेंज लॉ सीधा इफेक्ट अपोज द कॉज है ना। स्लिप, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में स्लिप के पास में, तो स्लिप के न्यूमेरिकल आया था, तो स्लिप कितना होता है guys, it is given by N S minus N R divided by कितना होता है आपका एन एस होता है आपका, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकाल सकते हैं आप, जो स्लिप है दोस्तों स्लिप का वैल्यू निकाल सकते हैं। ग्रॉस एरर है ना, तो ग्रॉस एरर आपको पता है किसकी वजह से होते हैं गाइस, इट इज़ जो हमारा ह्यूमन मिस्टेक है ना, ह्यूमन मिस्टेक्स की वजह से आपके जो ग्रॉस एरर्स है आपके ये होते हैं आपके, ठीक है। So it is committed by the human mistakes. Input characteristics of C amplifier, तो देखिए हमारे पास में सी एम्पलीफायर के इनपुट जो है गाइस जस्ट अवे, तो uh, यहाँ पे ना एक गलती से uh, जो है इमेज आ गया आपका, सॉरी, यहाँ पे इनपुट करेक्टरिस्टिक सी ई एम्पलीफायर है ना, तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा आपका कॉमन एमीटर एम्पलीफायर ना, तो यहाँ पे गाइस इसको जस्ट फॉरगेट अबाउट, इसको हटा दीजिए यहाँ पे है ना। तो input characteristics of CE amplifier है ना, तो यहाँ पे जो आपके मॉसफेट के करेक्टरिस्टिक्स लगे ना, एक्चुअली मॉसफेट के भी क्वेश्चंस पूछे गए थे ना, इसको इसको मैं आगे ले लूँगा ना। तो यहाँ पे देखो हमारे पास में जो मॉसफेट है ना, यहाँ पे गलत लग गया ना, ये गलत लग गया, यहाँ पे दोनों ही क्वेश्चन आए थे, मॉसफेट का भी क्वेश्चन आया था हमारा, और जो सीई एम्पलीफायर है, सीई एम्पलीफायर का इनपुट करेक्टरिस्टिक, इनपुट रेजिस्टेंस और आउटपुट रेजिस्टेंस पूछा गया था, ठीक है। तो इसको हटा दीजिएगा। तो जो मॉसफेट हमारा, मॉसफेट के ऊपर जो क्वेश्चन हमें देखने को मिला, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये आपके करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, और यहाँ पे जो इक्वेशन होता है I D S, I D S कितना होता है guys, it is given by I D S S one minus V G S upon V P का होल स्क्वायर, ठीक है। चलो ऑल डे एफिशिएंसी है ना, ऑल डे एफिशिएंसी हम किसके लिए निकालते हैं गाइस, यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर के लिए निकालते हैं, ठीक है। अब न्यूमेरिकल आया था या क्या आया था ये तो पता नहीं चल सका है ना, अगर न्यूमेरिकल भी आया था तो कितना हो जाएगा, one minus daily losses upon daily input in kilowatt hour, ठीक है। और मॉसफेट, अच्छा हाँ ठीक है, मॉसफेट का क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया। हम्म, और यहाँ पे प्रॉपर्टी ऑफ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, तो देखिए कैसा होता है आपका ससेप्टिबिलिटी पॉजिटिव होता है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होता है, और जब किसी भी मटेरियल को रखा जाता है तो यहाँ पे सेम डायरेक्शन में यानी कि अप्लाइड फील्ड की डायरेक्शन में क्या करता है, प्रॉपर्टी गेन करता है ना। अब यहाँ पे देखो एक सेविंग मटेरियल के ऊपर क्वेश्चन आया था, auto transformer two winding transformer है। तो यहाँ पे देखो गाइस जो परसेंटेज ऑफ सेविंग मटेरियल होता है ना, परसेंटेज ऑफ सेविंग मटेरियल, तो परसेंटेज ऑफ सेविंग मटेरियल क्या होता है guys, it is given by one divided by K, यानी कि के क्या होता है हमारा ऑटो ट्रांसफार्मर का टर्न रेशियो, और यहाँ पे कितना होता है हंड्रेड परसेंट होता है। तो यहाँ पे यहाँ से आप क्या निकालेंगे, परसेंटेज ऑफ जो सेविंग मटेरियल उसको निकाल सकते हैं। चार्जिंग करंट बेटा कैपेसिटर में कितना होता है, आई सी is equal to ये होता है guys, it is given by V P H ओमेगा सी पी एच, ये होता है गाइस हमारे पास में क्या, चार्जिंग करंट, ठीक है। तो ओमेगा इक्वल टू कितना होता है, टू पाई एफ। तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं, पर फेज वैल्यू निकाल सकते हैं चार्जिंग करंट की। तो गाइज यहाँ पे देखो ये सारा हमको इनपुट मिला, तो यहाँ से अपन समराइज कर सकते हैं ना, समराइज हाईएस्ट पोर्शन है ना, जो आपका हाईएस्ट पोर्शन था अकॉर्डिंग टू इनपुट है ना, हाईएस्ट पोर्शन जो यहाँ पे बताया गया है आपका आप ही लोगों में से ना, हाईएस्ट पोर्शन किसका देखने को मिला है, मशीन का देखने को मिला है, कहते हैं ना यहाँ पे जो है मशीन का जो हाईएस्ट पोर्शन देखने को मिला, और इससे जो स्टूडेंट्स बता रहे हैं कि 30 से 35 क्वेश्चन आपके पूछने देखने को मिले, ठीक है। उसके बाद में बेसिक इलेक्ट्रिकल इस बार आपका जो है लो रहा है, और बेसिक इलेक्ट्रिकल से लगभग 20 क्वेश्चन देखने को मिले हैं आपको, ठीक है। और यहाँ पे बाकी यही आ, बाकी मैंने आपको बता दिया कि किससे कितने क्वेश्चंस देखने को मिले, ठीक है। तो गाइस देखिए यहाँ पे इट डजेंट मीन दैट कि यहाँ पे सेट वन में जो आया वही सेट टू में आ जाएगा, है ना। तो इसके आसपास तुम्हें जितने भी टॉपिक दिखाई दे जो हमने तुमको यहाँ पे बताया, ये सारे के सारे आप क्या जाइएगा इस रिवाइज करके जाइएगा, ठीक है। और छोड़ना तो कुछ भी नहीं है, बेसिक बेसिकली तो आपने रिवाइज कर लिया होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिकल का पेपर जो कल आपका एक से तीन है ना, तो keep calm and do your best, है ना। अपने आप पे बेटा बस भरोसा रखो, है ना, अपने आप पे तुम सिर्फ भरोसा रखो, जीत तुम्हारी ही होगी, इस बात की गारंटी है गाइस, ठीक है। Okay guys, so wish you all the best, है ना, wish you all the best guys. फोड़ के आना, भगवान आपके साथ है, और आपकी जो दुआएं हैं, जो भी आपके फ्रेंड हैं, माँ बाप हैं, सबकी दुआएं आपके साथ है ना। तो बस डरना नहीं है, कीप एंड काम, और जाइएगा यहाँ पे एग्जाम को फोड़ के आइएगा। तो guys wish you all the best.